के पूर्व मुख्यमंत्री और विदिशा से भारी मतों से जीत कर आने वाले लोकसभा के अब सांसद हो चुके हैं शिव, शिवराज सिंह चौहान जी। नमस्ते, जय हिंद और आपको बहुत बहुत बधाइयां जीत की।
नमस्ते आनंद जी, जय हिंद।
विदिशा में तो भारी मत से आप जीते ही हैं, रिकॉर्ड तोड़ जीत है, पर मध्य प्रदेश में भी 29-0 का स्कोर है बीजेपी के लिए।
ये हम सब के लिए बहुत संतोष का विषय है। मन में एक कसक थी। 2014 में हम जीते थे 27 सीटें, 2019 में हम जीते 28 सीटें, कसर एक रह गई थी छिंदवाड़ा में, वो थोड़ी कसक रही थी, इसलिए विधानसभा चुनाव के तुरंत बाद ही मैंने कहा था रिजल्ट आते ही कि अब छिंदवाड़ा भी जीतना है और 29 कमल के फूलों की माला कैसे प्रधानमंत्री जी के गले में डलें उसका प्रयत्न करना है। ये प्रधानमंत्री जी के प्रति प्रेम और विश्वास का प्रकटीकरण है। 29 सीटें प्रधानमंत्री जी ने जो काम किया है मध्य प्रदेश के विकास के लिए और देश के लिए, उसको जनता ने आशीर्वाद दिया है। सामूहिक नेतृत्व मध्य प्रदेश में हम सब ने मिलकर काम किया और मेरे जैसे लाखों कार्यकर्ता भिड़े रहे और जनता का प्रेम और आशीर्वाद मिला। मैं इतना जरूर कहूंगा कि विदिशा ने अद्भुत स्नेह दिया है, मैं जनता को प्रणाम करता हूं।
जी।
और भाव मन में एक ही आता है कि जब तक सांस चलेगी अपनी जनता की सेवा करते रहेंगे, क्योंकि जनता की सेवा ही मेरे लिए भगवान की पूजा है।
हम्म।
मैं उनको धन्यवाद देता हूं। लेकिन ये विजय भी प्रधानमंत्री जी के प्रति प्रेम का और विश्वास का प्रकटीकरण है। एमपी के मन में मोदी।
जी। पर मामा जी एक बात बताइए, मध्य प्रदेश को देश का दिल कहते हैं, वहां बीजेपी को इतनी प्रचंड जीत, उड़ीसा में जीत, एपी में जीत, फिर भी जीतने वाले के चेहरे सूखे लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है हार गए हैं, और जो हार गए हैं वो जीत का जश्न मना रहे हैं। ऐसा क्यों है देश में ऐसा माहौल?
मैं पहली चीज तो आनंद जी ये कहूं, तीसरी बार 300 पार के आसपास पहुंचना ये अपने आप में चमत्कार है। देश के इतिहास में कब ऐसा हुआ है आप बताइए। उदाहरण ये अपने आप में कि प्रधानमंत्री जी तीसरी बार उनके नेतृत्व में nda 293 सीटें प्राप्त कर रही है, अपने आप में बहुत बड़ी चीज है। अब ये देखिए, दूसरी बात सोचना चाहिए, लोकतंत्र है। लोकतंत्र में हमारे जैसे देश में कुछ राज्यों में सीट घटती है, कुछ राज्यों में सीट बढ़ती है। मैं पहली चीज तो यही कहना चाहूंगा कि एक चमत्कार, एक सफलता भारतीय जनता पार्टी nda ने प्राप्त की है और ये श्रीमान नरेंद्र मोदी जी में विश्वास का प्रकटीकरण है, श्रद्धा और भक्ति का प्रकटीकरण है। देश को उनके नेतृत्व पर विश्वास है, तभी तो nda स्पष्ट बहुमत में है, शानदार बहुमत में है।
जी।
अब जहां तक सीटों का सवाल है, आप देखिए कई राज्यों में आप देखिए हमको चमत्कारिक सफलता मिली, इतनी पहले कभी नहीं मिली।
जी।
आप उड़ीसा में देखिए, भाजपा ने सरकार बना ली, कोई सोचता था इतना भारी बहुमत मिलेगा, और सारी सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत गई।
जी।
आंध्र प्रदेश में आप देखिए हमारे पास क्या था, पिछली बार एक परसेंट वोट भी हमारे पास नहीं थे।
जी।
इस बार आप देखिए nda सरकार बना गया, सारी सीटें लोकसभा की हम जीत गए, भाजपा ने भी तीन सीटें जीती। और अगर वोटिंग परसेंटेज आंध्र प्रदेश का देखें एक परसेंट भी नहीं था, eleven point two eight percent हमारा हो गया।
हम्म।
तेलंगाना में हमारे पास चार सीट थी, चार सीट की आठ सीट हो गई। और वोटिंग परसेंटेज तेलंगाना का भी आश्चर्यजनक है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में।
जी।
आप देखिए भारतीय जनता पार्टी को जो वोट मिला है वो 35.8% मिला है। आप कई राज्यों में बीजेपी ने क्लीन स्वीप किया, मध्य प्रदेश के साथ साथ आप दिल्ली देखिए, उत्तराखंड देखिए, हिमाचल देखिए, गुजरात देखिए, छत्तीसगढ़ देखिए, आसाम देखिए, ये चमत्कारिक सफलताएं हैं।
जी।
अब लोकतंत्र में ये होता है कि सीटें कहीं बढ़ती है तो कहीं घटती है, यही तो लोकतंत्र का आनंद है। कुछ राज्यों में सीट कम हुई है लेकिन भारतीय जनता पार्टी का समर्थन नहीं घटा।
हम्म। हम्म।
36.60% वोट 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को मिले हैं, लगभग उतने ही जितने 2019 में मिले थे।
जी, लेकिन कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि 32 सीटें वो 272 के नंबर से अगर बीजेपी पीछे है तो कहीं एक अस्थिरता मन में आती है। ऐसा लगता है कि जो विकास भी विरासत भी का एजेंडा पीएम मोदी ने दिखाया था पिछले 10 सालों में और जिस तीव्रता से आगे बढ़ने की बात थी, अब जो आपके दल हैं, nda है, उसकी वजह से ये गति क्या थोड़ी धीरे हो, धीरे हो जाएगी? क्या प्रेशर और एक अस्थिरता का माहौल आपको लगता है?
मोदी जी, श्रीमान नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी हैं, उनके लिए राष्ट्र प्रथम है, जनता प्रथम है और उनके नेतृत्व में संपूर्ण nda का पूरा विश्वास है।
हम्म। हम्म।
घटक दलों ने कल ही उनके 10 साल के कामों की प्रशंसा करके और उनमें संपूर्ण विश्वास व्यक्त किया है। वो देश के लिए काम करने वाले व्यक्ति हैं, ऐसी सरकार चलाने वाले नहीं हैं।
हम्म।
वो देश के लिए कड़े और बड़े फैसले भी लेंगे और पूरा देश उनके पीछे खड़ा है, nda उनके साथ खड़ा है और इसलिए सरकार पूरी मजबूती के साथ चलेगी, बड़े फैसले भी होंगे।
आप एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस वाले हैं, मुख्यमंत्री लॉन्ग टाइम मध्य प्रदेश के रहे हैं, अब आप सांसद हैं, तो आपकी भूमिका कहाँ होगी शिवराज जी? सरकार में होगी कि संगठन में होगी?
आनंद जी, अब सांसद तो मैं पक्का हूं, क्योंकि पांच साल संसद में भारतीय जनता पार्टी ने ये काम मुझे दिया है।
हम्म। जी।
एक बात मैं बहुत विनम्रता के साथ कहना चाहता हूं, मैं बचपन से कार्यकर्ता हूं और तब मैंने सोचा ही नहीं था कि मैं एमएलए भी बनूंगा। मैं तो इमरजेंसी में जेल चला गया था जब मेरी उम्र सत्रह साल की थी।
जी।
केवल एक ही भाव मन में था कि भारतीय, तब जनसंघ था, फिर जनता पार्टी से भारतीय जनता पार्टी बनी।
हम्म।
एक ही भाव मन में था कि देश की सेवा का सबसे बढ़िया माध्यम भारतीय जनता पार्टी है और इसलिए भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से देश की सेवा, जनता की सेवा करते हैं। राष्ट्रीय पुनर्निर्माण का मिशन है भारतीय जनता पार्टी और हम उसके कार्यकर्ता। तो जब आप बड़े लक्ष्य से जुड़ते हैं तो आप ये तय नहीं कर सकते कि आपकी भूमिका क्या होगी।
जी।
ये तय करता है संगठन, पार्टी। पार्टी जो भूमिका मुझे देगी उस भूमिका का मैं निर्वाह करूंगा।
हम्म।
एक बात मेरे मन में सदैव रहती है कि कई बार व्यक्ति संतुष्ट नहीं रहता, जो होता है वो ठीक से करता नहीं है और जो नहीं होता उसको प्राप्त करने की चेष्टा करता है, तो उस चक्कर में कुछ भी ठीक नहीं हो पाता।
जी।
मैं यही सोचता हूं कि जो दायित्व है उसको शिवराज निभाओ। अभी मैं सांसद का दायित्व निभाऊंगा, पार्टी कोई और काम देगी तो निष्ठा के साथ उस काम को पूरा करने का प्रयत्न करूंगा संपूर्ण क्षमता के साथ।
हम्म। जी, आरएसएस, जनसंघ, अब र-, अब बीजेपी, संगठन ही शक्ति है, इसको आप हमेशा मानते चले हैं। अब इस, अ, नतीजों के बाद कहीं ना कहीं ये, अ, ये जो अटकलें चल रही हैं कि आरएसएस और बीजेपी में थोड़ा सा एक कलेश है, कलह है, अंतर्घात की बातें कई जगह आ रही हैं, ये सब बातें सही हैं क्या शिवराज जी? क्योंकि आप सबको जानते हैं, सबसे परिचित हैं, सबसे बात करते हैं, तो मैं आपसे पूछ रहा हूं ये प्रश्न।
ये सब अटकलें हैं, ये मात्र अटकलें हैं,
हम्म।
केवल अटकलें।
केवल अटकलें, उससे आगे कोई, कोई आप इसके आगे कुछ नहीं कहना चाहेंगे। कहते हैं कि संघ पीछे हट गया, इस चुनाव में संघ दिखा नहीं।
अटकलों पे क्यों मैं अट, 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 अटकलों पे मुझे क्यों कहना चाहिए?
जी।
राष्ट्रवादी विचार के सब कार्यकर्ताओं ने पूरे परिश्रम के साथ काम किया है।
हम्म। विप-, विपक्ष कहता है कि ये सरकार नहीं टिकेगी क्योंकि जिन पर आप भरोसा कर रहे हैं वो भरोसेमंद नहीं है, चाहे वो चंद्रबाबू नायडू हों या फिर नीतीश कुमार जी हों, दोनों एन फैक्टर दायां बायां आपको कभी भी गिरा सकते हैं। ये विपक्ष की तरफ से तंज कसा जा रहा है।
ये विपक्ष का काम है कि वो तंज कसें,
हम्म।
लेकिन वो ये बता दें उनकी, उनका स्थान कहाँ है। कांग्रेस की सीट कितनी है? 99।
जी।
अब उन 99 के फेर में ही अगर वो प्रसन्न हो तो मैं उनको क्या कहूं। आप देखिए 2004 में 145 सीटें 145 प्राप्त करके मनमोहन सिंह जी ने सरकार चलाई। 2009 में 206 सीटें प्राप्त करके सरकार चलाई। संपूर्ण इंडी गठ, nda गठ, गठबंधन के पास भारत भाजपा जितनी सीटें नहीं है, लेकिन अगर उनको, उनको लगता है कि वो इसी में खुश है तो हमेशा खुश रहे और अपोजिशन में बने रहे।
हम्म। जी। हम्म, वो कहते हैं कि वो अब सरकार को अंकुश रखेंगे, सरकार पे पार्लियामेंट में विपक्ष की भूमिका निभाकर सरकार पे एक अंकुश, ये सरकार बेअंकुश हो रही थी, बेलगाम हो रही थी, जनता ने अब उन्हें एम्पावर कर दिया कि सरकार पे अंकुश लगाएं।
सरकार स्वयं नियंत्रित है। मोदी जी जैसे प्रधानमंत्री जी के होते हुए सरकार केवल राष्ट्रहित और जन कल्याण के लिए, और केवल इतना ही नहीं, मेरा अपना विश्वास है पूरी दुनिया के कल्याण के लिए काम करती है। कई मुद्दों पर मोदी जी दुनिया का नेतृत्व करते हैं। भौतिकता की अग्नि में दग्ध विश्व मानवता को शाश्वत शांति के पथ का दिग्दर्शन भारत कराता है।
जी।
तो सरकार बेहतर चलेगी, विपक्ष का काम विपक्ष करे, लोकतंत्र है ये।
भोपाल में आपने हमें चाय पिलाई, ओमकारेश्वर में भी आपने हमसे वार्ता की और हमसे चाय पिलाई, दिव्य दर्शन कराए वहाँ पर। अब आप दिल्ली आइएगा तो फिर आपका भी सत्कार करेंगे। आपको इनवाइट करता हूं मैं पूरे News18 परिवार से कि कभी आप हमारे स्टूडियो भी आएँ। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं शिवराज सिंह चौहान जी।